नमस्कार, आपका स्वागत करते हैं Itt news में। जानेंगे आज दिन भर की छोटी एवं बड़ी खबरें। तो उससे पहले एक नज़र हेडलाइन पर डाल लेते हैं। तो आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बताते चले इस खबर को विस्तार से। जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन को वाई प्लस सुरक्षा एनडीए में जाते ही केंद्र सरकार मेहरबान। क्या है बड़ी खबर बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। हरिवंश ने नीतीश के सीएम हाउस पहुंचकर चौंकाया। संसद उद्घाटन के बाद जेडीयू से दूर चल रहे थे उपसभापति। क्या है बड़ी खबर बताएंगे इस वीडियो के माध्यम से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। पहले लालू फैमिली पर सीबीआई को दस्तावेज दिया, अब तेजस्वी पर दे रहे हैं सफाई। बीजेपी बोली आरजेडी जेडीयू का गेम उजागर। क्या है बड़ी खबर बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। दस हजार करोड़ का अनुपूरक बजट पेश करेंगे नीतीश सरकार। बिहार विधानसभा का मानसून सत्र 10 जुलाई से। क्या है बड़ी खबर बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। शिक्षक आंदोलन को दबा रही है बिहार सरकार, धरना प्रदर्शन पर तीसरी आंख से निगाहबानी। क्या है बड़ी खबर बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। बिहार के इन जिलों में अगले कुछ घंटों में होगी बारिश, वज्रपात की भी चेतावनी, मौसम विभाग का अलर्ट। क्या है बड़ी खबर बताएंगे विस्तार से। वहीं आप चले एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। दस दिन में मुख्यमंत्री बनेंगे तेजस्वी यादव, वाई प्लस सुरक्षा मिलते ही मांझी के बेटे संतोष सुमन का बड़ा दावा। तो अगर आप भी तेजस्वी यादव के समर्थक हैं तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कर, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दे। तो ये है सुर्खियां, इन तमाम खबरों को जानेंगे विस्तार से। तो उससे पहले चैनल पर नया चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर, वीडियो को लाइक कर, वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। अगर आप भी तेजस्वी यादव के समर्थक हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ रही है। दस दिनों में मुख्यमंत्री बनेंगे तेजस्वी यादव, वाई प्लस सुरक्षा मिलते ही मांझी के बेटे संतोष सुमन का बड़ा दावा। बिहार के पूर्व सीएम व हम सुप्रीमो जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन को केंद्र सरकार की ओर से वाई प्लस सुरक्षा प्रदान की गई है। इसी बीच वाई प्लस सुरक्षा मिलने के बाद संतोष सुमन ने पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को धन्यवाद दिया। उन्होंने दावा किया कि अगले दस दिनों में तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे। यह गठबंधन के समय ही तय हो गया था। उन्होंने कहा कि बिहार में भी महाराष्ट्र जैसी हाल होगा। बता दें कि एक महीने पहले तेरह जून को नीतीश कैबिनेट में शामिल संतोष सुमन ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। संतोष सुमन ने दावा करते हुए कहा है कि उनकी पार्टी पर विलय करने का बड़ा दबाव बनाया जा रहा था, जिसके कारण उन्हें मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। कुछ दिन बाद ही दिल्ली में जीतन राम मांझी और उनके बेटे संतोष सुमन ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। मुलाकात के बाद संतोष सुमन ने एनडीए के साथ जाने की घोषणा कर दी। उन्होंने कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव बीजेपी के साथ मिलकर लड़ेंगे और बिहार में बीजेपी के साथ रहेंगे। वहीं दूसरी ओर आप बता दें तमाम चीजों को लेकर अभी अटकलें लगाई जा रही है। क्या दस दिनों के बाद तेजस्वी यादव बिहार के सीएम बन जाएंगे? यह बड़ा दावा उन्होंने किया। इस पर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिख और कमेंट पर जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर।
आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। पहले लालू फैमिली पर सीबीआई को दस्तावेज दिया, अब तेजस्वी पर दे रहे हैं सफाई। बीजेपी बोली आरजेडी जेडीयू का गेम उजागर। लैंड फॉर जॉब घोटाले मामले में लालू यादव और राबड़ी देवी के साथ तेजस्वी यादव पर चर्चित चर्चित होने के बाद बिहार की राजनीति गर्मा गई है। महागठबंधन के दलों के ने केंद्र सरकार और बीजेपी पर तेजस्वी यादव को फंसाने का आरोप लगाया। आरजेडी और जेडीयू के बड़े नेता स्पष्ट तौर पर यह कह रहे हैं कि विपक्षी दलों के नेताओं को केंद्र सरकार द्वारा जाँच एजेंसियों के मार्फत टारगेट किया जा रहा है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने इस पर करारा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि जो लोग लालू यादव और तेजस्वी यादव के खिलाफ सीबीआई को दस्तावेज उपलब्ध कराए थे, वही आज बीजेपी पर झूठा आरोप लगा रहे हैं। लैंड फॉर जॉब घोटाले मामले में तेजस्वी यादव की कानूनी पचेड़ी में फंस गए हैं। ऐसे में उनके खिलाफ राउज एवेन्यू कोर्ट में सीबीआई ने चार्जशीट दाखिल कर दिया है। कुल सत्रह लोगों के खिलाफ आपदा की line for land for job मामले में आरोप करार देते हुए चार्जशीट दायर किया गया है, जिसमें बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और देश के पूर्व रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव के अलावा पूर्व सीएम राबड़ी देवी भी शामिल है। आरोप पत्र दाखिल कर दिया गया जाने के बाद बिहार में तेजस्वी यादव की मुश्किलें बढ़ गई है। उन्होंने मंत्रिमंडल से हटाने की मांग तेज हो गई है। ऐसे तमाम चीजों को लेकर आप लोग इस पर क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। दस हजार करोड़ का अनुपूरक बजट पेश करेंगे नीतीश सरकार। बिहार विधानसभा का मानसून सत्र 10 जुलाई से 10 जुलाई से शुरू हो रहे बिहार विधानसभा के मानसून सत्र में नीतीश कुमार की सरकार दस हजार करोड़ रुपए का अनुपूरक बजट पेश कर सकती है। सरकारी अधिकारियों के मुताबिक सत्र के पहले ही दिन चालू वित्तीय वर्ष का पहला अनुपूरक बजट वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी पेश कर सकते हैं। वित्त विभाग से जुड़े सूत्रों ने बताया कि अनुपूरक बजट दस हजार करोड़ रुपए के करीब का हो सकता है, जिसके शिक्षा विभाग समेत अन्य विभागों के लिए वित्तीय प्रावधान किए जाएंगे। सूत्रों ने बताया कि अनुपूरक बजट में शिक्षा विभाग के लिए ज़्यादा प्रावधान होगा ताकि इसका स्थापना खर्च हो खर्च पूरा हो सके। शिक्षक विभाग के अलावा भी कई विभाग हैं जिनके इस बजट से फंड मुहैया कराए जाएंगे। बजट में बिहार आपदा की तमाम चीज़ें शामिल है। ऐसे में आपदा जिले की इसका जल्द ही अब तमाम चीज़ों का ऐलान होने वाला है। तमाम चीज़ों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिख और कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। शिक्षक आंदोलन को दबा रही है बिहार सरकार, धरना प्रदर्शन पर तीसरी आंख से निगाहबानी। शिक्षक आंदोलनकारियों पर शिक्षा विभाग की तीसरी नजर रहेगी। शिक्षक नियुक्ति नियमावली के विरोध में प्रदर्शन करने वाले हर व्यक्ति पर नजर रखी जाएगी। वीडियोग्राफी करवाएं ऐसे लोगों की पहचान की जाएगी और उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी। इसी संबंध में शिक्षा विभाग का रुख काफी सख्त है। अब देखिए, नियुक्ति नियमावली के विरोध में कई संगठनों ने विरोध करने और धरना प्रदर्शन की चेतावनी दी है। ऐसे में शिक्षा विभाग ने ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्णय लिया है। उन्होंने बताया कि अब ड्रोन की आपदा कि ड्रोन से इन तमाम लोगों पर नजर रखी जाएगी, इन तमाम लोगों का पिक्चर लिया जाएगा, उसके बाद से इन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सकती है। ऐसे में शनिवार को पटना में शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव के विरोध में जोरदार आंदोलन हुआ। दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों के लिए डोमिसाइल नीति में ढील दी जाने के खिलाफ भारी संख्या में शिक्षक अभ्यर्थी पटना में जुटे। ऐसे में आप बता दें कि अब शिक्षक विभाग ने चेतावनी जारी कर दी है और पुराने जितने भी शिक्षक हैं इन तमाम लोगों पर ही अब चेतावनी जारी हो गई है कि जो भी अभ्यर्थी इसमें शामिल होगा उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सकती है। इन तमाम चीजों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बिहार के इन जिलों में अगले कुछ घंटों में होगी बारिश, वज्रपात की भी चेतावनी, मौसम विभाग का अलर्ट। बिहार के कई जिलों में अगले कुछ घंटों के भीतर बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक राजधानी पटना के अलावा अरवल, जहानाबाद, भोजपुर, बक्सर, सारण और सिवान के कई इलाकों में अगले दो से तीन घंटों के भीतर 40 से 50 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाओं के साथ गरज और मध्य बारिश होने की संभावना है। इस इन जिलों में भी वज्रपात गिरने का भी अलर्ट जारी है। मौसम विभाग ने बताया कि सूबे में मानसून बारिश की सक्रियता अभी दो दिन बनी रहेगी। इस दौरान राज्य भर में पाँच जुलाई तक मेघ गरजने और वज्रपात की चेतावनी जारी की गई है। आप बता दें कि पिछले चौबीस घंटों में चौदह जिलों में भारी बारिश हुई है और इस दौरान जमुई में सर्वाधिक एक सौ पैंतीस मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। इन तमाम चीजों को लेकर आपदा मौसम विभाग ने चेतावनी भी जारी की है कि आप लोग अपने घरों में बने रहें और घरों से बाहर इन तमाम चीजों में घूमने के लिए ना जाएं। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर। आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। जीतन मांझी के बेटे संतोष सुमन को वाई प्लस सुरक्षा, एनडीए में जाते ही केंद्र सरकार मेहरबान। बिहार के पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के बेटे एवं हिंदुस्तान आवाम मोर्चा हम के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष सुमन को वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा मिली। पिछले महीने संतोष सुमन ने नीतीश कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद उनके पिता जीतन राम मांझी ने महागठबंधन से अलग होने की घोषणा की। मांझी हाल ही में अपने बेटे के साथ दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिले और फिर आगामी चुनाव बीजेपी के साथ लड़ने की घोषणा की। मांझी की पार्टी हम के एनडीए में जाते ही केंद्र सरकार संतोष सुमन पर मेहरबान हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक संतोष कुमार सुमन की सुरक्षा में अब ग्यारह सुरक्षाकर्मी तैनात रहेंगे। इनमें से कमांडो से लेकर पीसीए और तमाम पुलिसकर्मी भी शामिल है। यह कमांडो अलग अलग शिफ्ट में सुमन की सुरक्षा करेंगे। ऐसे में इन तमाम चीजों को लेकर बिहार के सियासी गलियारों में इसे लेकर चर्चा का दौर शुरू हो गया है। मांझी के महागठबंधन छोड़कर एनडीए में शामिल होने के बाद ही उनकी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। इसके पहले केंद्र सरकार की ओर से उपेंद्र कुशवाहा, चिराग पासवान और मुकेश सहनी की भी सुरक्षा बढ़ाई गई है। इन सभी नेताओं के दो हज़ार चौबीस के चुनाव से पहले एनडीए में जाने की अटकलें लगाई जा रही है। इन तमाम चीजों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिखकर कमेंट में जरूर बताएगा। तो बढ़ते अगली बड़ी खबर की ओर।
आज जानते हैं बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है। बताते चले इस खबर को विस्तार से। हरिवंश ने नीतीश के सीएम हाउस पहुंचकर चौंकाया। संसद उद्घाटन के बाद जेडीयू से दूर चल रहे उप उपसभापति उपसभापति और जेडीयू से राज्यसभा सांसद हरिवंश ने सोमवार की शाम बिहार की राजधानी पटना में सीएम आवास पर पहुंचे नीतीश कुमार से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच करीब डेढ़ घंटे तक बातचीत हुई। माना जा रहा था कि नीतीश द्वारा जेडीयू के इक्कीस सांसदों से वन टू वन मुलाकात की प्रक्रिया में हरिवंश शामिल नहीं होंगे, लेकिन मुख्यमंत्री से मिलने पहुंचकर हरिवंश ने सबको चौंका दिया है। हरिवंश के पटना आने और मुख्यमंत्री से मुलाकात सब लोगों को चौंका दिया है। ऐसे तमाम चीज़ों की जानकारी मीडिया को मंगलवार को लगी है। ऐसे में इन तमाम चीज़ों को लेकर आप लोग क्या सोचते हैं, अपना राय विचार लिख और कमेंट में जरूर बताएगा। और नीतीश कुमार से लेकर तमाम नेताओं के बारे में आप लोगों का क्या राय विचार है, बिहार के अगले सीएम कौन हो सकते हैं, इन तमाम चीज़ों को लेकर कमेंट में अपना राय विचार लिख कर जरूर बताएगा। आप लोग किसे समर्थन करते हैं या भी अपना राय विचार लिख कर कॉमेंट में जरूर बताएगा, क्योंकि आपके कमेंट का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में प्यार से लिख दीजिएगा जय हिंद।